Welcome to Technical Education by Anand Maurya.
Hello friends, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक Polyoxymethylene पर आधारित है, तो आज के इस वीडियो में हम Polyoxymethylene के बारे में डिटेल में जानेंगे। इसके बारे में बेहतर तरीके से जानने के लिए वीडियोस के लास्ट तक बने रहे ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाए। साथ ही अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि इससे रिलेटेड सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Polyoxymethylene, जिसे हम polyacetal या फिर पॉलीफॉर्म एल्डिहाइड भी कहते हैं, इन दोनों नामों को भी जानना हमारे लिए जरूरी है। Polyoxymethylene crystalline इन नेचर होता है या दिखने में वाटर के कलर जैसा दिखता है। यह इंजीनियरिंग प्लास्टिक ग्रुप से आता है। इसकी mechanical properties काफी अच्छी होती हैं, like toughness, stiffness, strength, good dimensional instability. साथ ही इसकी थर्मल स्टेबिलिटी भी काफी अच्छी होती है, बट इसके साथ कुछ लिमिटेशंस भी है। यह टॉक्सिक इन नेचर होता है, जिससे यह हानि पहुंचा सकता है। यह 100% रिसाइकिलेबल है, बट इसे रिसाइकल करना थोड़ा कठिन होता है। इसकी mechanical properties तथा थर्मल प्रॉपर्टीज इतनी अच्छी होती हैं कि हम इसे मेटल पार्ट की जगह पर रिप्लेस कर सकते हैं। यह मेटल पार्ट की जगह पर आसानी से यूज किया जा सकता है। साथ ही इसमें जंग भी नहीं लगता। इस वजह से इनके पार्ट्स की लाइफ भी काफी अच्छी होती है। से और डिटेल में जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें, जिससे हम आपको बता सके किसके बनाने का रॉ मटेरियल क्या है, यह किस प्रोसेस का यूज करके बनाया जाता है और बनाने के बाद इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, इसका प्रोसेसिंग नेचर क्या होता है, प्रोसेस होने के बाद इनके प्रोडक्ट को किन फील्ड में यूज किया जाता है, उनकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, इस तरीके की काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशंस है। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे। तो चलिए इसे अब डिटेल में समझते हैं। Polyoxymethylene POM, जिसे एसीटल या polyacetal भी कहा जाता है, एक इंजीनियरिंग प्लास्टिक है जो थर्मोप्लास्टिक्स के परिवार से संबंधित है। यह उत्कृष्ट mechanical properties के साथ एक अत्यधिक क्रिस्टलीय और मजबूत मटेरियल है जो इसे विभिन्न एप्लीकेशन के लिए उपयुक्त बनाती है। आइए इसके स्रोतों, निर्माण की विधि, सामान्य विशेषताओं और प्रॉपर्टीज एंड प्रोसेसिंग नेचर और एप्लीकेशंस के बारे में जानते हैं। Sources of raw material. POM के लिए प्राइमरी रॉ मटेरियल फॉर्मल्डिहाइड है, जिसे प्राकृतिक गैस, कोयला या मेथनॉल जैसे विभिन्न स्रोतों से प्राप्त किया जा सकता है। पोलीमराइजेशन प्रक्रिया के माध्यम से POM का उत्पादन करने के लिए फॉर्मल्डिहाइड को अल्कोहल, आमतौर पर ट्राइक्सेन या मेथनॉल के साथ प्रतिक्रिया की जाती है।
मेथड्स ऑफ मैन्युफैक्चर। POM के निर्माण में पोलीमराइजेशन रिएक्शन शामिल है। फॉर्मल्डिहाइड को पहले एक एसिड उत्प्रेरक के साथ रिएक्शन करके ट्रायोक्सेन में परिवर्तित किया जाता है। तत्पश्चात ट्रायोक्सेन को एक उत्प्रेरक जैसे कि एक अम्लीय या मूल यौगिक का उपयोग करके POM बनाने के लिए पॉलीमराइज किया जाता है। पॉलीमराइजेशन को विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है, जिसमें सॉल्यूशन, सस्पेंशन या सॉलिड स्टेट पॉलीमराइजेशन शामिल हैं। परिणामी POM को आगे के उपयोग के लिए विभिन्न रूपों जैसे पिलेट्स और सीट्स में परिवर्तित किया जाता है। सामान्य लक्षण और गुण। एक Mechanical strength. POM अपने असाधारण यांत्रिक गुणों के लिए जाना जाता है, जिसमें उच्च तन्य शक्ति, कठोरता और थकान प्रतिरोध शामिल हैं। यह निरंतर स्ट्रेस होने के बाद भी के कम क्रीप प्रदर्शित करता है, जो इसे लोडिंग एप्लीकेशंस के लिए उपयुक्त बनाता है। दो डायमेंशनल स्टेबिलिटी। POM में उत्कृष्ट डायमेंशनल स्टेबिलिटी है, जो अलग-अलग तापमान और आर्द्रता के स्तर के तहत भी अपने आकार और आकार को बनाए रखता है। इसमें थर्मल एक्सपेंशन का कम गुणांक है। तीन लो friction wear resistance. POM में कम घर्षण गुण होते हैं, जो इसे उन अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त बनाता है जहां फिसलने या घूमने वाले हिस्से शामिल होते हैं। यह गुड वियर रेजिस्टेंस को भी प्रदर्शित करता है, जिससे लगातार रखरखाव की आवश्यकता कम हो जाती है। चार Chemical resistance. POM ईंधन, सॉल्वेंट्स, तेल और ग्रीस सहित कई रसायनों के लिए प्रतिरोधी है। यह हाइड्रोलिसिस के लिए अच्छा प्रतिरोधक है, जिससे यह पानी से संबंधित अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त हो जाता है। पाँच डॉट Electrical properties. POM में अच्छे विद्युत इंसुलेट गुण, हाई डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट तथा लो डिसिपेशन फैक्टर होता है। यह आमतौर पर विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक अनुप्रयोगों में उपयोग किया जाता है। छह थर्मल प्रॉपर्टीज। POM में हाई melting पॉइंट होता है, आमतौर पर लगभग 165 से 175 डिग्री सेल्सियस, 329 से 347 डिग्री फ़ारेनहाइट। यह अच्छा ताप प्रतिरोध प्रदर्शित करता है, जिससे यह डिग्रेडेशन के बिना हाई टेम्परेचर का सामना कर सकता है। प्रोसेसिंग बिहेवियर। POM को इंजेक्शन मोल्डिंग, एक्सट्रूजन और मशीनिंग सहित विभिन्न तरीकों से प्रोसेस किया जा सकता है। इसमें फ्लो एबिलिटी है, जो इंजेक्शन मोल्डिंग प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाती हैं। इसे सख्त सहनशीलता के साथ जटिल आकार में ढाला जा सकता है। POM को पारंपरिक मशीनिंग तकनीकों जैसे टर्निंग, मिलिंग और ड्रिलिंग का उपयोग करके भी आसानी से तैयार किया जा सकता है।
एप्लीकेशंस। POM के उत्कृष्ट मैकेनिकल प्रॉपर्टीज, डायमेंशनल स्टेबिलिटी और केमिकल रेजिस्टेंस इसे एप्लीकेशंस की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए उपयुक्त बनाते हैं, जिनमें निम्न शामिल हैं। एक automotive POM का उपयोग विभिन्न automotive घटकों जैसे गियर, ईंधन प्रणाली घटकों, दरवाजे के हैंडल, सीट बेल्ट सिस्टम और इंटीरियर ट्रिम भागों में किया जाता है। दो electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स, इसका उपयोग electrical connector, switch, relay, circuit breaker, insulating components और कॉइल फॉर्मर्स में किया जाता है। तीन consumer goods, POM का उपयोग जिप्पर, बटन, बकल, हैंडल और अन्य फास्टनरों के उत्पादन में किया जाता है। यह उपकरणों, खिलौनों और विभिन्न घरेलू सामानों में भी पाया जाता है। चार इंडस्ट्रियल POM का उपयोग conveyor belt, bearing, rollers, gear और अन्य औद्योगिक घटकों में किया जाता है, जिन्हें उच्च शक्ति और वियर रेजिस्टेंस की आवश्यकता होती है। पाँच मेडिकल एंड हेल्थ केयर, इसका उपयोग चिकित्सा उपकरणों, शल्य चिकित्सा उपकरणों, ड्रग डिलीवरी सिस्टम की आवश्यकता वाले कंपोनेंट्स में किया जाता है। ये विभिन्न उद्योगों में POM के कई अनुप्रयोगों के कुछ उदाहरण हैं। कुल मिलाकर Polyoxymethylene POM एक बहुमुखी है। उत्कृष्ट mechanical properties, dimensional stability, chemical resistance और प्रोसेसिंग बिहेवियर के साथ यह इंजीनियरिंग प्लास्टिक के अनुप्रयोगों की विस्तृत श्रृंखला के साथ इसे विभिन्न उद्योगों में एक लोकप्रिय विकल्प बनाती है। इस तरह से हमने आज के वीडियो में Polyoxymethylene के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगर नहीं अच्छी लगी हो तो डिसलाइक करें। इसके साथ ही अगर आपके कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई करूंगा। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, जिससे इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। धन्यवाद।